हेलो भीवर्स मैं लालन सर पुना अपस्तित हूं आपके यूटूब चैनल पे आपके लिए इंटरेस्टिंग सवाल को लेख है यह सवाल डिफ्रेंशेशन से संबंदित है जो भीवर्स इस चैनल पे नए नए होंगे उनसे हम रिक्वेस्ट करना चाहते हैं आप इस चैनल को सेर इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकान दवा दे और अपने फ्रेंट्स के लिए में शेयर करते ताकि आपके फ्रेंट्स को भी फायदा हो और आपके सर ललंसर का भी मौटिवेशन हो सके यह सवालोन व्यूवर्स के लिए जो क्लास 12 में है चाहे सीवेसी बोट क हो चाहे बिहार भूट की ऐसे भी व्यूवर्स के लिए हैं जो इंजिनेरिंग के त्याई करते हैं तो कि फांडेशन ही होता है इसी फी इंजिनेरिंग या मेडिकल का 11 12 आप 11 12 के बिना कल्पना नहीं कर सकते हैं आगे का तो आपके सवाल जो है डिफेंशेट तर इस पर पावर फाइब दूसरा नमर है अंडर रूट एंटू सान एक्स इंटू सान एक्स हम बारी बारी इस बनाते हैं वेस्टन नमर वन इसको मान लेते हैं लेट य एक्वल तो कॉस एक्स यू इंटू साइन स्क्वाइर एक्स का पावर फाइब इसको हम वन मान लेते हैं डिफेंट इक्वेशन वन with respect to acts on both side we get अगर हम differentiate करते हैं तो क्या हम पाते हैं therefore चुकि यह differentiation जो है function of function से सम्मन दित है इसमें बहुत सारे function है तो हम बारी बारी से हम तब तक करेंगे जब तक की x तक हम नहीं पहुन जाते हैं तो हम करते हैं derivative of y with respect to x इसमें जो होगा यह product of to function है यह और यह product है अब हम इसमें करते क्या है cos x to just cut us रखेंगे हम यह rule होता है derivative of sin square under bracket x के पावर 5 का derivative हम x के साथ का प्लस sin square x के पावर 5 just cut us यह भी अदर ब्रैके अंदर रखेंगे into derivative of cos x पे पावर q का हम करेंगे x के साथ अच्छ याइस और derivative of y with respect to x equal to cos x q just cut us अब यहाँ पे करते हैं हम फिर बाद में आपको समझा देंगे पहले कर लेते हैं derivative of sin square under bracket x पे पावर 5 जो है इसका होगा पहले derivative sin x पे पावर 5 के साथ into sin x पे पावर 5 का derivative हो जाएगा x पे पावर 5 के साथ into derivative of x पे पावर 5 का हो जाएगा x के साथ एक्षिए अब हम इसको समझा देंगे पहले लिख लेते फिर समझा देंगे plus sin square under bracket x पे पावर 5 जाशका तस derivative of cos x q पहले हम करेंगे derivative of x q के साथ एक्षिए derivative of x q का करेंगे हम x के साथ एक्षिए हो गया अब हम इसको समझाते हैं यह जो सवाल है function of function से जमनतीत है हमको क्या करना है with respect to x करना है और इसमें जो यह यह जो यह जो फंसने पाले इसका फंसन है साथ पावर फाइब जो है वाले साथ अंडर ड्रेकेट एस पावर फाइव एक्षिए पावर फाइब का फंसन है यह जो है इसका फंसन है फिर यह इसका फंसन है एक्स का और फिर इसी तरिके से जो है कॉस अंडर ड्रेकेट एक्स्टू जो है पहले एक्स्टू का फंसन होगा फिर एक्स्टू एक्स का फंसन होगा जब तक हम एक्स पर पहुंचते नहीं तब तक इसको हम डेरिवेटिव करते ही चले जाते हैं इसमें बहुत सारा फंशन इंवाल्ड है हम उम्मिद करते हैं आप लोग समझ गया होंगे है और डेरिवेटिव आप वाई विए रिस्पेक्ट टू एक्स इप्वल टू कॉस एक्स तू जास का तस अब यहां लिखते हैं पावर चुपी डिफ्रेंसेशन में मल्टिप्ल होता है तो पावर टू मल्टिप्लाइ कर रहेंगे इंटू पावर एक घड़ जाता है तो तू में स पावर फाइव फिर क्या होगा यहां पर फाइव मल्टिप्ल होगा और फाइव में वन सब्ट्रेक्ट हो जागत फॉर हो लाएगा यहां तक हो गया प्लस साइन स्कुराइड एक्स पे पावर फाइव जसकतस अब यहां देखा रहें कॉस्ट का क्या हो जाता है मैनस साइन हो जाता है मैनस साइन एक्स पे पावर एक्स टू यहां पावर फिरिये पावर मल्टिप्ल हो जागा तो फिरिये हम यहीं डिकते हैं और एक्स में पावर म गहट जाएगा तो x square और अब हम इसको यही इसका इंसर है लेकिन हम इसको सुल्धा के लिए लिए therefore derivative of y with respect to x equal to इसको सुल्धा के हम लिख लेते हैं 5 to the 10 ठीक है 10 10 5 to the 10 x के पावर 4 पहले लिख लेते हैं ठीड हम cos under bracket x cube into sin x के पावर 5 cos x के पावर 5 हम इसको इसी को सुल्धा के लिख रहे हैं x के पावर 5 plus plus minus minus यह मैनस हो जाएगा minus plus minus हो जाएगा x square sin square x पे पावर 5 या जो 3 हम यहीं लिख लेते हैं 3 x square sin square x पे पावर 5 into sin x 2 यहीं इसका answer है question number 1 का आप उसका screenshot ले लिजे ताकि कहीं problem पर्प्रें को यहीं